दोस्तों, एक मुद्दा मन्ने आपने दोनों ने सुना है और वो मुद्दा है भाई अपने बहुत सारे कलाकार, अपने बहुत सारे कलमकार किसान आंदोलन के दौरान जिस सत्ता तय आपे नाराज होके ना किसान भाई आंदोलन करने लाग रहे हैं, उसे सत्ता तक जाके ना हाथ मिलाया है। इसे कुछ फोटो आपके और मेरे सबके सामने आए हैं, उनके ऊपर बात चल रही है और आपने कहा कि मैं इस मुद्दा पे बोली क्यों करी। तो सबसे बड़ी बात, इस मुद्दा पे मैं इसलिए नहीं बोली क्योंकि किसी भी मुद्दे के बारे में आपने यदि पूरी जानकारी ना हो, आपने उस चीज़ के बारे में बेरा ना हो, तो उस मुद्दे के ऊपर बोलने का कोई फ़ायदा नहीं होता। और वीडियो लास्ट तक जरूर देखियो और लास्ट तक वीडियो देखने से पहला कोई कमेंट अगर आप करो हो तो वह आपकी गलती होगी, मेरी नहीं। सबसे बड़ी बात वही, कलाकारों पर जब हमने पूछा कि आप किस कारण, मतलब लॉजिक के था, आप उन दोनों जाके बैठे, आप मनोहर लाल खट्टर जी से मिले, तो उनका एक ही जवाब था कि हम फिल्म नीति ने लेके मिले हाँ, हमारा कोई गलत उद्देश्य नहीं था, आज भी हम कलाकारों के साथ हाँ और कल भी हम कलाकारों के साथ था। तो सबसे बड़ी बात नंबर एक पॉइंट मैं बता दूं, तामे घने सही थे, हमने मान लिया, बहुत ज़्यादा सही थे, लेकिन टेम बहुत गलत था। यदि फिल्म नीति के तहत आपने मिलना ही था, फिल्म नीति ने लेकिन आपने मनोहर लाल खट्टर जी से मिलना ही था, तो भाई टाइम थोड़ा सा पहले का भी था और टाइम थोड़ा सा बाद का भी था। हमारे एक हरियाणा की आन बान और शान जिसने मैं कहूँ केडी भाई इसे हैं, जिन्होंने जिस तरीके से Gajender phogat जी को बीजेपी का ओएसडी बनाया गया था, मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी का ओएसडी बनाया गया था, तब एक पोस्ट केडी भाई ने डाली थी और वह पोस्ट जमाने क्यों मैं, मैं को गई थी, थोड़ा सा उसके अंदर लिख रखा था कि बिल्ली ने दूध की रुखाली ना बिठाओ या सारा ने पी जाएगी। तो मतलब Gajender phogat तो उसकी मतलब पद का चक्कर मोड़ बैठे बैठ गया, लेकिन उसके साथ साथ आपने पता होगा हमारे बहुत सारे कलाकार उसने अपने साथ में दोषी बना लिए, क्योंकि कलाकार सिर्फ मैं नहीं किसान की रोटी खांदी, आप भी खाओ हो। तो इसके अंदर थोड़ा सा यदि आप देखा हम तो उन चीज़ों के बारे में थोड़ा सा यदि सोचा हाँ तो किसान ते बड़ा कोई नहीं है। और कलाकार यदि वहाँ गए हैं, कलाकार यदि उड़े बैठे हैं, कलाकार यदि मनोहर लाल खट्टर के पास में गए हैं, तो मेरा ओ, मतलब पर्सनल ओपिनियन है कि बहुत ये बहुत गलत है और ये होना नहीं चाहिए था। टाइम बहुत ख़राब था, इसके चलते हमें थोड़ा सी ये चीज़ें महसूस करने की भी ज़रूरत है, उनको सोचने की भी ज़रूरत है। क्या आप लोग किसान के परिवार से नहीं हैं? क्या मतलब जहां काले झंडे हमारे किसान भाई जिस इंसान को दिखा रहे हैं, आप उसी इंसान को जाकर के पगड़ी सौंपते हैं, उस इंसान के हाथों आप सम्मानित होते हैं, उस इंसान के साथ आप फोटोज़ लेते हैं। और कहा जाया करे नहीं कि मतलब गलत वो नहीं होता जो गलती करके माफ़ी मांग ली है। गलत वो हुआ है जो गलती तो कर दे है लेकिन अपने हित में फिर सफाई भी ऊपर देवे है। सफाई देने वाली बात raju panjabi जी ने अपना जो माफ़ीनामा था सोशल साइट के माध्यम से प्रदर्शित कर दिया। हमने संतुष्टि होगी कि शायद हाँ इसने यह काम गलती में कराया होगा, इसने इस पे गलती होगी, उस टाइम इसके दिमाग में पता नहीं क्या चल रहा होगा। जब इतने सारे कलाकार इकट्ठे हुए इसने सोचा कि मेरा भी परम कर्तव्य है कि मैं भी कलाकारों के साथ में चलूँ। और जाके थोड़ा सा उनका मन यूं होया होगा कि चल मेरे को भी इनके साथ लग, लग जाना चाहिए। दूसरी बात, जो कलाकार वहाँ पहुँचे हैं और किसानों के जवाब मांगने पर ये कहते हैं कि हम कल भी किसान के साथ थे और आज भी किसान के साथ है, तो वही मतलब वो सकरात का सीधा दिन में गए क्यों थे? अगर तुमने इतना ही लग है कि किसान के साथ ये सरकार गलत कर रही है, अम, इसके ऊपर हमें कोई ना कोई एक्शन लेना चाहिए। किसान जो है वो इस मतलब पूरे संसार की रीढ़ और नीड दो ही चीज़ होती हैं, रीढ़ और नीड दोनों किसान है, क्योंकि भूखे पेट भजन नहीं हुए, बहुत पहले हमारे संत कवि कह गए थे। तो भाई किसान का सम्मान करो, किसान के साथ में खड़े हो। यह बात बहुत गलत है कि जिस टाइम जो अन्नदाता जिसके खिलाफ लड़ रहा है तामे उसकी कोख में जाके बैठो हो, तामे उसकी गोद में जाके बैठो, तामे उसकी कुर्सी के दौरा खड़े होके ना फोटो खिंचवाओ हो, उसने पगड़ी दे हो। मतलब जो इंसान किसाना की नज़रा में, आ, मैं तो यूं कहूँगी कि किसाना की नज़रा में बहुत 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 नीचे जर-, दर्जे का है, उस इंसान को जाके आप पगड़ी पहनाते हो, यदि आपको पगड़ी का सही मतलब नहीं पता है, यदि आपको ये नहीं पता है कि पगड़ी होती क्या है, तो आप मतलब उसको हाथ ही मत लगाइए, मैं तो ये कहूँगी। और इस मुद्दे के ऊपर मेरा बोलने का एकमात्र उद्देश्य यही है। देखो, फिल्म नीति पहले भी बनी थी, फिल्म नीति आज भी बन रही है, और उस टाइम भी बहुत सारे हमारे कलाकार हैं जो हमारे वर्तमान मुख्यमंत्री है, वर्तमान हमारे प्रधानमंत्री है, और तत्कालीन जो प्रधानमंत्री है, मुख्यमंत्री हुए, उनसे मिले भी। फिल्म नीति का टाइम था, अभी तुम्हें फिल्म की पड़ी है और किसान अपने पेट के, पेट को पीट रहा है। वहाँ दिल्ली का जो आज हर एक छोर बॉर्डर बन गया है। तो भाई करो, काम करो, लेकिन हरियाणा ने आगे बढ़ाने का काम करो, लेकिन यह बात हमेशा ध्यान में रखो, तो हम भी किसान के पुत्र हो और हम भी किसान के बेटा बेटी हैं, तो थोड़ा सा इन चीज़ों ने ध्यान में रख के जदे आगे बढ़ना चाहिए हमने, क्योंकि के बेरा जो चीज़ आज हमने सोची है वह पता नहीं कल ने किस तरीका तुम्हारे ऊपर आ पड़े। और उनका थोड़ा सा मतलब जब जवाब ले है नहीं किसान भाई, तो यूँ थोड़ा यूँ नहीं कि हमने गलत, मतलब तुम्हारे मन में कहीं ना कहीं जहाँ मेरी जजमेंट है, जहाँ मेरी साइकोलॉजी कहती है, आपके मन में भी कहीं ना कहीं ये है कि हाँ हमने ये काम गलत किया है, लेकिन उस गलत काम को एक्सेप्ट करके, उस गलत काम को एक्सेप्ट करते हुए आगे बढ़ो भाई, किसानों का साथ दो, किसानों के साथ आओ, क्योंकि हमें उम्मीद नहीं थी। मैं भी एक कलमकार हूँ, एक कलाकार तो मैं खुद को नहीं कह सकती, मैं एक कला कलमकार हूँ, और सोशल साइट के माध्यम से जो मेरा साथ देने वाले हैं वो मेरे किसान भाई हैं, किसान के बेटा बेटी हैं। और अगर आज मैं ही वहाँ जा कर के मनोहर लाल खट्टर जिंदाबाद या मोदी जिंदाबाद के नारे लगाने लाग जाऊँ तो ये अच्छी बात को नहीं, क्योंकि जो चीज़ किसान ने पसंद नहीं, नहीं जिसका तुम्हें नमक खाओ हो उसके साथ में नमक हरामी वाले काम मत करया करो। तो आपकी फिल्म नीति बनती रहे, हमारी ब्लेसिंग आपके साथ है हमेशा, हमारी विशिंग आपके साथ में है, लेकिन थोड़ा सा किसान का भी ख्याल कर लिया करो। और कलाकार होता हमने दिल ते इज्जत करूँ हूँ, मतलब हर एक भाई की इज्जत करूँ हूँ, हर एक कलाकार की इज्जत करूँ हूँ, जहाँ बहुत बड़े बड़े नाम, और मैं सैल्यूट करूँ हूँ हमारे उन कलाकारां ने, भाई केडी हो गया, Amit dhull हो गए, प्रदीप बुरा है, पूजा हुड्डा है, मतलब कलाकार तो यार वो भी थे, तो उनने थोड़ा सा, अ, खुद के बीच में मतलब ये चीज़ समझी है, सोची है कि किसान जिसके खिलाफ है उसके साथ में हम क्यों चला। और ये बात आप भी सोचोगे, उम्मीद करूँ हूँ। अ, तो भाई दर्शकों ने भी इस चीज़ का जवाब मिल गया होगा। तो मैं फिर मिलूंगी किसी नई कविता के साथ में और कुछ विचारों के साथ में। जब चैनल ने सब्सक्राइब कर दो और वीडियो ने लाइक कर दो और शेयर कर दियो, तारा जी करे तो कर दियो, ना करे तो रहने दियो भाई, लेकिन सब्सक्राइब और लाइक जरूर करियो। फिर मिलूंगी किसी नई वीडियो के साथ में, तब तक दे इजाजत, राम राम सारा ने, जय हिंद, जय भारत, जय मेरे देश का अन्नदाता।